Audio Jungle. Audio Jungle.
जय हिंद दोस्तों, आज हम आपके लिए सेशन फोर लेकर आए हैं, जिसमें तीस प्रश्न आपके सामान्य विज्ञान के हैं, जो आर्मी अग्निवीर के सभी ट्रेडों के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाले हैं। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। आइए हम लोग कुछ मोटिवेशनल लाइन देखते हैं। आपको हमेशा मोटिवेट रहना होगा, क्योंकि एग्ज़ाम आपको नज़दीक आ गया है पंद्रह जनवरी को। तो आइए देखते हैं, आपको याद रखना होगा, ज़िंदगी खेलती भी उसी के साथ है, ज़िंदगी खेलती भी उसी के साथ है जो खिलाड़ी बेहतरीन होता है। दर्द सबके एक से है मगर हौसलों सबके अलग अलग है। कोई हताश होके बिखर जाता है तो कोई संघर्ष करके निखर जाता है। तो हमेशा आप लोग को मोटिवेट रहना है। तो आइए हम लोग ज़्यादा बातें न करते हुए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो आ गया आपके लिए आज का पहला क्वेश्चन, पानी का क्वथनांक कितना होता है? Option A zero degree Celsius, option B एक सौ डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी चार डिग्री सेल्सियस या ऑप्शन डी इनमें से सभी। आप लोग को राइट जवाब देना है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे? बिल्कुल सही, सॉरी बिल्कुल सही। जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं, बी लगाए हैं वो एक सौ डिग्री सेल्सियस वो बिल्कुल सही लगाए हैं। तो आइए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। आप लोग को सेकंड क्वेश्चन बताना है, आदर्श गैस का समीकरण क्या है? ऑप्शन ए पी वी बराबर R T, option B P V बराबर एन आर टी, या ऑप्शन सी पी बराबर आर टी, या ऑप्शन डी पी वी बराबर एन आर टी। आप लोग को राइट जवाब देना है, इसका सही जवाब दीजिए, इसका आंसर क्या हो जाएंगे? बिल्कुल करेक्ट। जो नौजवान ऑप्शन डी लगाए हैं वी बराबर एन आर टी, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है तिलचट्टे के शरीर, तिलचट्टे के शरीर के कितने भाग है? ऑप्शन ए दो भाग, ऑप्शन बी थ्री भाग, या ऑप्शन सी सिक्स, या ऑप्शन डी वन। आप लोग को बताना है इसका राइट आंसर क्या होंगे।
बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं थ्री, वो बिल्कुल सही लगाए हैं। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है पीएन जंक्शन डायोड का प्रयोग होता है। ऑप्शन ए संचु संसूचक परि, परिपथ, ऑप्शन बी परिशोधन diode, option C signal diode या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। आप लोग को तुक्का नहीं लगाना है एग्जाम में, आपको जितना आता है उतना ही लगाएं, अन्यथा ज़्यादा गलत करके नहीं आना, एक भी गलत करके नहीं आना है। तो आप बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होंगे। ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इसीलिए आपको घबराना नहीं है। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन डी लगा रहे हैं उपयुक्त सभी, वो बिल्कुल सही लगा रहे हैं, यानी पीएन जंक्शन डायोड का प्रयोग सभी परिपथ या डायोड में होता है। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है आवृत्ति का मात्रक क्या होता है। सारे मात्रक आपको याद रहने चाहिए क्योंकि मात्रक एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो आप लोग को बताना है आवृत्ति का आवृत्ति का मात्रक क्या है। Option A volt meter, option B barometer, option C hertz या ऑप्शन डी ओम। इसका राइट आंसर जवाब दीजिएगा, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन डी लगाए हों बिल्कुल करेक्ट लगाए हैं। तो आइए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है एक अश्व शक्ति कितने वाट के बराबर होता है। ऑप्शन ए सात सौ छियालीस वाट, ऑप्शन बी एक हज़ार वाट या ऑप्शन सी उन नौ सौ अस्सी वाट या ऑप्शन डी पाँच सौ पचास वाट। इसका सही जवाब दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ये लगाए हैं सात सौ छियालीस वाट, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। आप, आपका तैयारी इसी तरह मजबूत मजबूत रहना चाहिए। आपको एग्जाम हॉल में घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ज़्यादा हार्ड लेवल का क्वेश्चन नहीं रहता है। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोगों को बताना है न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी। Option A Thomas Thomson, option B Rutherford या ऑप्शन सी चैडविक या ऑप्शन डी बोहर। इसका राइट आंसर जवाब देना है आप लोग को। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं चैडविक, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है पृष्ठ तनाव का मात्रक क्या है। Option A joule, option B joule प्रति सेकेंड, ऑप्शन सी न्यूटन प्रति मीटर या ऑप्शन डी फुट पाउंड। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है।
अपनी तैयारी को बेहतर से बेहतर कीजिए। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं न्यूटन प्रति मीटर, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को जवाब देना है, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Option A typhoid, option B very very रोग, ऑप्शन सी घेघा या ऑप्शन डी स्कर्बिक। सभी विटामिन यानी कौन सी विटामिन कमी के कारण से रोग होता है, ये सारे आपको ध्यान होने चाहिए, क्योंकि इस टाइप का भी क्वेश्चन आपको एक जरूर एग्जाम में देखने को मिलेंगे। इसका राइट आंसर जवाब दीजिएगा, क्या हो जाएंगे? बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं वो बिल्कुल सही लगाए हैं। आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग को बताना है हीरा किसका अपरूप है? Option A carbon, option B iron, option C mercury, option D उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर जवाब देना आप लोग क्या हो जाएंगे? बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं कार्बन, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है गोबर गैस में किसकी बहुलता होती है? Option A methane, option B ethane, option C butane या ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करना है। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं मीथेन, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है लोहे पर जंग लगने का, लोहे पर जंग लगने को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए ऑक्सीकरण, ऑप्शन बी उपचयन, ऑप्शन सी अपचयन या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं ऑक्सीकरण, वो बिल्कुल सही लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है किस ग्रह को, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? Option A Prithvi, option B Mangal, option C Brihaspati, option D शुक्र। इसका राइट आंसर आप लोग को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे?
बिल्कुल करेक्ट। जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं मंगल, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को जवाब देना है, पेड़ पत्तियों में मिलने वाली औषधि है। ऑप्शन ए खाद, ऑप्शन बी जड़ी बूटी, ऑप्शन सी फल फूल, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर आप लोग जवाब देना है, क्या हो जाएंगे इसका आंसर बताइएगा सही क्या हो जाएंगे। ये तीस प्रश्न आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आप इसमें 25 प्लस स्कोर कर रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है, नहीं अन्यथा और, और रिवीजन करते रहिए, नया चीज़ नहीं पढ़ना है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं जड़ी बूटी, जड़ी बूटी वो बिल्कुल करेक्ट लगाए हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग को बताना है कार्बन मोनोऑक्साइड का रासायनिक सूत्र है। Option A C O two, option B C O, option C O three या ऑप्शन डी सी ओ थ्री। इसका राइट आंसर आप लोग को जवाब देना है। सभी सूत्र आपको ध्यान होने चाहिए क्योंकि एक सूत्र भी आता है। तो इसका राइट आंसर बोलिएगा क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं सी ओ, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग को बताना है पेनिसिलिन, पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? Option A Alexander Fleming, option B Newton, option C Hargobind Khorana या ऑप्शन डी रॉबर्ट हुक। इसका सही जवाब आप लोग को देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, वो बिल्कुल सही लगाए हैं। इस बार आप लोग को वर्दी पहन के ही रहना है। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और जोर शोर से मेहनत कीजिए, दिन रात दिन रात एक कर दीजिए, क्योंकि ये पंद्रह ये सात आठ दिन जो बचे हैं यही आपको सफलता दिलाएगी। आप लोग को बताना है डायनामाइट की खोज किसने की थी? Option A Alfred Nobel, option B Newton, option C Albert Einstein, option D इनमें से कोई नहीं। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे।
बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ये लगाए हैं अल्फ्रेड नोबेल, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाँ, आप लोग को बताना है परमाणु के नाभिक में होते हैं। ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉन व प्रोटॉन, ऑप्शन बी प्रोटॉन व न्यूट्रॉन, या ऑप्शन सी इलेक्ट्रॉन व न्यूट्रॉन, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर ही आप लोगों को जवाब देना है। एक भी क्वेश्चन आप लोगों को तुक्का नहीं लगाना है, गलत नहीं मारना है, क्योंकि अगर आप गलत लगाते हैं तो आप लोग मेरिट में नहीं आइएगा। इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करें, गलत एक भी ना करें। तो बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं वो बिल्कुल राइट लगाए हैं, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन होते हैं। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। आप लोगों को बताना है एक स्वस्थ व्यक्ति की एक मिनट नाड़ी स्पंदन दर कितनी होती है। ऑप्शन ए हंड्रेड से 120, या ऑप्शन बी 70 से 120, या ऑप्शन सी बहत्तर से 80, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं वो बिल्कुल राइट लगाए हैं, बहत्तर से अस्सी। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को जवाब देना है पौधों की पत्तियां हरी किस कारण होती है। ऑप्शन ए हरित लवक, option B haemoglobin, option C rhizobium, option D इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ये लगाए हैं हरित लवक को बिल्कुल सही लगाए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो आइए हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है ईसीजी किसकी जांच करता है। ऑप्शन ए पेट, ऑप्शन बी मस्तिष्क, ऑप्शन सी हृदय, या ऑप्शन डी एड्स। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, क्योंकि अब आपका वर्दी आपकी इंतजार कर रही है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगी।
बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं वो बिल्कुल सही लगाए हैं, इसका राइट आंसर हृदय हो जाएंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है बैरोमीटर की, बैरोमीटर के द्वारा किसे मापा जाता है? ऑप्शन ए वायुमंडलीय नमी, ऑप्शन बी हवा का वेग, ऑप्शन सी वायुमंडलीय दाब या ऑप्शन डी वर्षा की मात्रा। आपको पूरे Josh और जुनून के साथ पढ़ाई करनी है। बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं वायुमंडलीय दाब वो बिल्कुल करेक्ट लगाए हैं। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है पारे का संकेत क्या है। Option A A G, option B N A, option C N A, option D H G. Sorry यहाँ दो ऑप्शन हो गए हैं, ऑप्शन थ्री मान लीजिए ए जी, सॉरी ए यू। अब बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन डी लगाए हैं एच जी वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोगों को बताना है मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है। ऑप्शन ए नर क्यूलक्स, ऑप्शन बी मादा क्यूलक्स, ऑप्शन सी मादा एनाफिलीज, ऑप्शन डी नर एनाफिलीज। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगा रहे हैं वो बिल्कुल राइट लगा रहे हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को जवाब देना है ऑक्सीजन का प्रतीक क्या है। Option A O two, option B H, option C O, option D N A. इसका सही जवाब आप लोगों को बताना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सॉरी, ऑक्सीजन का सूत्र ओ टू होता है और इसका आंसर आपको ऑप्शन सी हो जाएंगे। यानी यहाँ पूछा गया है ऑक्सीजन का प्रतीक क्या होता है, ऑक्सीजन का प्रतीक ओ होता है। तो आप लोग को ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना है, पहले अच्छी तरह से क्वेश्चन को पढ़, पढ़ने के बाद ही आंसर दे, क्योंकि अगर आप क्वेश्चन नहीं पढ़ते हैं तो आंसर हो सकता है गलत, आप टिक करके आ जाएं। इसीलिए क्वेश्चन को शुरू से लेकर अंत तक पढ़ें। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये आपके लिए होमवर्क हो गया है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा संक्रमित रोग है? Option A rabies, option B मधुमेह, ऑप्शन सी उच्च रक्तचाप, ऑप्शन डी कैंसर। इसका राइट आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में छाप देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल सही, आप सही तरीका से। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन के सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को जवाब देना है, इंसुलिन की कमी से होने वाले रोग कौन से हैं? ऑप्शन ए तपेदिक, ऑप्शन बी मधुमेह, ऑप्शन सी हैजा, ऑप्शन डी एनीमिया। इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे? इस आप लोग को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। आप लोग को बताना है इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल सही, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं मधुमेह, वो बिल्कुल करेक्ट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है जनरेशन जनरेटर से हमें क्या प्राप्त होता है? ऑप्शन ए विद्युत ऊर्जा, ऑप्शन बी प्रकाश ऊर्जा, ऑप्शन सी वायु ऊर्जा या ऑप्शन डी केमिकल ऊर्जा। इसका राइट आंसर आप लोगों को जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन ए लगाए हैं विद्युत ऊर्जा, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है एनीमिया रोग किससे संबंधित है? ऑप्शन ए आंख, ऑप्शन बी हृदय, ऑप्शन सी रक्त, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर आप लोग को बताना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं रक्त, वो बिल्कुल करेक्ट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोग को बताना है मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन ए पैंतालीस, ऑप्शन बी सैंतालीस, ऑप्शन सी छियालीस, ऑप्शन डी पचास। आप लोग को करेक्ट आंसर जवाब देना है, क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन सी लगाए हैं बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी, हाँ आप आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आप लोग को बताना है तुरंत ऊर्जा तुरंत ऊर्जा पहुंचाने वाला स्रोत क्या है? Option A juice, option B glucose, option C रोटी या ऑप्शन डी हॉर्लिक्स। बताइएगा इसका राइट आंसर। और आज के लिए आपका ये लास्ट क्वेश्चन है।
बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएंगे। बिल्कुल करेक्ट, जो नौजवान ऑप्शन बी लगाए हैं ग्लूकोज, वो बिल्कुल राइट लगाए हैं। तो आज के लिए हम लोग इतना ही। आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही। आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।